गहलोत सरकार के समय प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए शुरू की गई RGHS योजना पर संकट मंडराने लगा है। जी हां, योजना के तहत दवा सप्लाई करने वाले केमिस्ट का आरोप है कि सरकार महीनों से उनके भुगतान नहीं कर रही है और इसी के चलते दो दिन आज और कल प्रदेश भर में RGHS में दवाएँ नहीं दी जाएँगी। आपको बता दें कि प्रदेश के आठ लाख कर्मचारियों और करीब चार लाख पेंशनर्स के लिए RGHS scheme शुरू की गई थी। अब पैसे की कमी के चलते ये scheme हिचकोले खा रही है। योजना में कर्मचारी मेडिकल स्टोर में जाकर दवा लेते हैं और बदले में राज्य सरकार उस मेडिकल स्टोर को बिल का भुगतान करती है। लेकिन केमिस्ट एसोसिएशन का आरोप है कि नवंबर के बाद के बिलों का भुगतान अब तक नहीं किया गया है। इस संबंध में वे कई बार सरकार से ज्ञापन भी दे चुके हैं। केमिस्ट एसोसिएशन के अजय अग्रवाल ने कहा कि Rajasthan में RGHS के तहत पैंतीस सौ दुकानें पंजीकृत हैं, लेकिन समय पर भुगतान नहीं होने से ज्यादातर केमिस्ट अब इस योजना में दवा सप्लाई नहीं कर रहे हैं। इस संबंध में एसएमएस अस्पताल और इसके आसपास के केमिस्ट ने RGHS के बोर्ड को अपनी दुकानों को अलग करने की ठान ली है। RGHS के बोर्ड को अपनी दुकानों से उन्होंने हटा दिया है। तो ये बहुत बड़ा संकट RGHS पर इस समय मंडरा रहा है। RGHS वो scheme है जिसके मद्देनजर सरकारी कर्मचारियों को और पेंशनर्स को मुफ्त में दवाएँ मिलती हैं और ऐसे में RGHS के मद्देनजर जो केमिस्ट दवाएँ देते हैं उन्हें भुगतान नहीं हो रहा है। नवंबर से उनका भुगतान नहीं हुआ है, तो यहाँ पर कई केमिस्ट जिन्होंने RGHS के बोर्ड अपनी दुकानों से हटा लिए हैं और वो अब RGHS के तहत दवाइयां नहीं दे रहे हैं। तो दवा वितरण नहीं होने की वजह से जो पेशेंट्स हैं उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट RGHS से अपना इलाज कराते आ रहे हैं, RGHS के माध्यम से दवाएं लेते आ रहे हैं और जब उन्हें ये सुविधा नहीं मिल रही है तो उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो RGHS के मद्देनज़र पूर्व सरकारी अधिकारी, पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक, सरकारी कर्मचारी, पेंशनर्स, इन सबको इस योजना का लाभ मिलता है और RGHS के मद्देनज़र जो केमिस्ट दवाइयां वितरण करती हैं उन्हें भुगतान नहीं हो रहा है। इस पर ज्यादा जानकारी हमारे सहयोगी जितेंद्र दे रहे हैं जोधपुर से। जितेंद्र, क्या रिएक्शन तमाम मेडिकल शॉप संचालकों का, कब से उन्हें भुगतान नहीं हुआ है और सरकार ने अभी तक इसे भुगतान आ, क्यों नहीं किया है? RGHS एक बहुत महत्वाकांक्षी scheme पिछली सरकार की रही, लेकिन अब नवंबर से भुगतान नहीं हुआ है, ऐसी खबरें आ रही हैं।
बिल्कुल निश्चित रूप से जो है नवंबर से ये समस्या जो है फेस कर रहे हैं दवा संचालक। इनका कहना है कि छोटी छोटी त्रुटियों को लेकर जो है कहीं ना कहीं भुगतान अटक जाता है। नवंबर से इनका भुगतान नहीं है। सर, एक चीज जानना चाहेंगे कि आपकी जो ये सरकार की जो योजनाएं थी पूर्व सरकार की, उस योजना के जो, जो पेंशनर को दवा दी जाती थी उसको लेकर पेंशनर जो आते थे उसकी किस तरह से भुगतान होता था और आप तक कैसे पहुंचता था और क्या समस्या है?
पूर्व में जब scheme चालू हुई थी 21 दिन का एमओयू हुआ था और लगभग 21 दिन में पेमेंट आ ही जाता था। एवरेज ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने में पेमेंट आ जाता था। पिछले कुछ समय से तीन चार महीने से भुगतान नहीं आता है और बीच बीच में छोटी छोटी त्रुटियों के कारण ये बिल अटका दिए जाते हैं। अब अगर बीमारी बढ़ रही है, बीमारियां बढ़ रही है, लोग स्वस्थ नहीं रह पा रहे हैं और सरकार का खर्चा बढ़ रहा है, तो इसमें दवा दुकानदार का तो कोई दोष नहीं। छोटी छोटी बातों को लेके टीपीए हमारे बिल रिजेक्ट कर रहा है, आइटमों के पैसे काट रहा है, जो बिल्कुल अनुचित है, एकदम अनुचित है।
बिल्कुल कहीं ना कहीं अनुचित है, छोटी छोटी त्रुटियां हैं उस वजह से। आप क्या आप कहना चाहेंगे जिस तरीके से जो पैसा आ रहा था समय पे एक तो नहीं आता है, दूसरा 21 दिन का टाइम बॉन्ड था उससे भी ज्यादा समय ले रहे हैं, अब आप आगे क्या करेंगे दो दिन के बाद?
छोटे व्यापारियों को प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये आती है कि इसको व्यवस्था को सुचारू रूप से कैसे चला जाए, क्योंकि हम लोगों की एक समस्या ये होती है कि कोई भी पेशेंट आता है ना तो गंभीर अवस्था में ही आता है और उसकी प्रॉब्लम होती है, उसको मेडिसिन चाहिए ही चाहिए होती है। हम कई बार हमारे पास पेमेंट नहीं होने के बावजूद भी हमें उनको व्यवस्था करके देना पड़ता है। हमें चाहे मार्केट से गुड्स मिले चाहे नहीं मिले, फिर भी हम लोग उनकी सेवा में तत्पर रहते हैं। बट ये लंबे समय से जो ये समस्या चली आ रही है उसकी वजह से अभी हमारा के भी मैनेज करना बहुत मुश्किल हो गया कि हम लोग कैसे पेशेंट को सेवाएं दें। योजना बहुत अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, बट सरकार से यही आग्रह है कि इसको सुचारू रूप से हमारे को पेमेंट की व्यवस्था करें ताकि हम और अच्छी से अच्छी पेंशनर्स को और पेशेंट्स को सर्विस दे सकें।
अच्छा, बात करें पैसों की तो कितना पैसा जो है अब तक आपका अटका पड़ा है?
लगभग मेरा अगर देखा जाए तो नवंबर के बाद का अभी तक नहीं आया है और उससे पहले भी हमारे कई जो रिजेक्शन हो रखे हैं बिल और जो पैसा हमारा काटा गया विदाउट प्रायर नोटिस, उसका पैसा हमें नहीं मिला अभी तक। और दूसरा ये है कि अभी एक एक व्यापारी का कम से कम पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख रुपए पेंडिंग चलता रहता है। उसके लिए बहुत बड़ा मुश्किल होता है कि वो मार्केट को कैसे चुकाए, कैसे वो अपनी गुड्स को मैनेज करे, क्योंकि पेशेंट कहीं से भी आता है तो उसके पास प्रिस्क्रिप्शन में कार्डियक मेडिसिन होती है, डायबिटिक मेडिसिन होती है और वो कॉस्टली मेडिसिन होती है, तो वो मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है आम केमिस्ट के लिए।
बिल्कुल, तो संकट की घड़ी इन तमाम मेडिकल व्यापारियों के लिए भी है जो दवाइयां वितरित करते हैं, लेकिन पर भुगतान नहीं हो पा रहा है। शुक्रिया आपका जितेंद्र।
हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो अब पूरे Rajasthan से इसी तरह के रिएक्शन जो मेडिकल व्यापारी हैं उनकी तरफ से आ रहे हैं। RGHS अधिकृत दवा विक्रेता आज से दो दिन की हड़ताल पर है, जिसके चलते सरकारी कार्मिकों और पेंशनर्स को दवा नहीं मिल सकेगी और भुगतान नहीं होने को लेकर विक्रेताओं में खासा रोष व्याप्त है। लंबे समय से विक्रेताओं के अटके लाखों रुपए के भुगतान को लेकर यह हड़ताल की जा रही है। अखिल Rajasthan RGHS दवा विक्रेता महासंघ अजमेर के प्रतिनिधि भगवती प्रसाद माहेश्वरी से हमारे सहयोगी नवीन वैष्णव ने खास बातचीत की है, जिसमें उन्होंने दो दिन में समाधान नहीं होने पर उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है।
Rajasthan सरकार की ओर से लागू की गई RGHS की सेवा एक बार फिर खटाई में पड़ती सी नज़र आ रही है। क्योंकि जो अधिकृत विक्रेता महासंघ है, इसकी ओर से दो दिन की हड़ताल का आह्वान किया गया और आज और कल यानी सत्ताईस और अट्ठाईस फरवरी को दो दिन जो सेवारत कार्मिक और सेवानिवृत्त जो कार्मिक है उनको दवाइयाँ नहीं मिल सकेगी। इस दो दिन की हड़ताल को लेकर क्या कुछ रहने वाला है, जो अधिकृत महासंघ है उसके भगवती माहेश्वरी जी हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं कि किस तरह की रणनीति रहने वाली है और इस हड़ताल में दो दिन क्या रहेगा।
अ, मैं भगवती माहेश्वरी अधिकृत विक्रेता RGHS विक्रेता हूँ मैं, और अखिल Rajasthan जो अधिकृत प्राइवेट एसोसिएशन जो है उनका एक कार्यकर्ता हूँ। और 27 और 28 फरवरी को जो हमने जो हड़ताल की है, हमारे साथ RGHS के तहत जो एग्रीमेंट हुआ था, उन्होंने कहा था 21 दिन में हम आपको भुगतान करेंगे, है ना, और समय रहते आपको भुगतान कर दिया। पर पिछले काफ़ी समय से 2 से 3-3 महीने तक पेमेंट नहीं आ पा रहा है। अनाधिकृत रूप से बिलों को रोका जा रहा है, अनाधिकृत बिलों को रिजेक्शन किया जा रहा है, जिनमें कोई रीज़न नहीं होता है। डॉक्टर के साइन नहीं है, डॉक्टर की सील नहीं है, डॉक्टर के साइन डिफरेंट है, तो वो हमारा काम नहीं है। डॉक्टर उसमें आ, मतलब वो विटाल नहीं लिख रहा है तो वो हमारा काम नहीं है। अगर आप अपने पास स्टाफ डॉक्टर को आप, सरकार उनकी है, सब डॉक्टर को बोले कि वो आप प्रॉपर तरीके से अपना प्रिस्क्रिप्शन तैयार करें, उसके लिए केमिस्ट को उत्तरदायी नहीं दें। केमिस्ट के हज़ारों लाखों रुपए के बिल उन्होंने रोक रखे हैं, जिनके बावजूद उनको बार बार आग्रह करने पर हर बार आश्वासन के अलावा कुछ भी नहीं दिया जा रहा है, और बार बार लाखों रुपए के बिल हमारे अटके हुए पड़े हैं, तो हमारा नेट नुकसान है जिसको हम दवाएं दे चुके हैं। और वो बिलों की कटौती बिलों में से RGHS जो कर्मचारी है, जो पेंशनर है, उनके खातों में से वो डिडक्ट हो चुका है और हमारे को वो पेमेंट नहीं किया जा रहा है। तो दोहरा दोहरी मानसिकता का नुकसान हमारे को उठाना पड़ रहा है। वो दवाई ले जा चुका है, सरकार अपने पैसे उसको दे नहीं रही है और हमारे पैसे काट चुकी है। इस विपत्तियों को हम कब तक झेलें, उसको देखते हुए हमने दो दिन का एक सांकेतिक आह्वान किया है, जिनके प्रति हमने सरकार को अपनी नाराज़गी जताई है और अपना निवेदन किया है कि हमारे को प्रॉपर रूप से आ, हमारी वार्ता भी हुई है, उन्होंने कुछ आश्वासन भी दिए हैं। देखते हैं दो दिन में अगर वो हमारे आश्वासनों को पूरा करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो हम नेक्स्ट निर्णय उसको महा रूप में लेने का कोशिश करेंगे।
अजमेर से कैमरामैन अशोक बंजारा के साथ मैं नवीन वैष्णव, सच बेधड़क।